Hello guys, welcome back to the channel and welcome back to Elite Wrestling.
तो गाइज आज इस वीडियो के अंदर हम इस वीक हुए A E W के रैम्पेज शो का रिव्यू करने वाले हैं, लेकिन इसके साथ ही मेरे पास आपके लिए A E W से रिलेटेड थोड़े फार अपडेट्स भी है, इसलिए ये सब बातें जानने के लिए ये वीडियो एकदम आखिर तक जरूर देखना। और ऐसे ही A E W से रिलेटेड हर एक न्यूज़, रूमर और अपडेट और A E W के हर एक शो का रिव्यू पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। पर अब ज्यादा देर न लगाते हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले करते हैं इस वीक हुए रैम्पेज शो का रिव्यू और जानते हैं कि इस वीक के रैम्पेज शो पर क्या हुआ। तो गाइस इस वीक के रैम्पेज शो की शुरुआत A E W के मेंस डिवीजन से एक six man tag team match से हुई, जहां पर हमें ऑरेंज कैसिडी, मार्क ब्रिस्को और Kyle O'Reilly the Dark Order को फेस करते हुए दिखाई दिए। और अगर यहाँ पर हम बात करें इस मैच की तो गाइस सच में ये मैच इस वीक के रैम्पेज शो के ओपनिंग के अंदर एक काफी शानदार मैच रहा है, जहां पर यह मैच करवाने के पीछे की वजह क्या थी ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन गाइस इस मैच के अंदर हर एक स्टार को शाइन करने का मौका मिला है और काफी दिनों बाद मैंने डार्क ऑर्डर का मैच देखा और इस मैच के अंदर उनकी परफॉर्मेंस से मैं भी काफी खुश हूँ। लेकिन जहां तक बात है इस मैच की विनर की तो गाइस इस मैच के अंदर काफी ज्यादा सुपरस्टार्स होने की वजह से एक के बाद एक काफी शानदार मूव्स लगे रहे थे और ऐसे में ही इस मैच के आखिरी पॉइंट्स पर मार्क ब्रिस्को ने यहां पर डार्क ऑर्डर पर अपना फिनिशर लगा दिया और उन्हें पिन कर कर अपने टीम के लिए ये मैच काफी आसानी से जीत लिया है। तो देखने के लिए मजा आएगा कि इनकी टीम आगे चलते हुए क्या कमाल करती है। लेकिन इसके बाद में शो पर the kingdom एक बैकस्टेज सेगमेंट के अंदर सैमी गवेरा और डस्टिन रोड्स से बातें करते हुए दिखाई दिए और यहाँ पर बातें करते हुए the kingdom Sammy Guevara और डस्टिन रोड्स की इंसल्ट कर रहे थे, जो देखकर डस्टिन रोड्स ने किंगडम को स्लैप लगा दिया, पर सैमी गवेरा ने यहाँ पर झगड़ा बढ़ने से रोका। लेकिन आखिरकार बात करते हुए डस्टिन रोड्स ने कहा कि अगर किंगडम को लगता है कि सैमी गवेरा और डस्टिन रोड्स ने अपने टैग टीम चैंपियनशिप्स सिर्फ लक की वजह से जीते हैं तो ये रियलिटी नहीं है और ये प्रूव करने के लिए वो किंगडम के खिलाफ एक बंक हाउस मैच के अंदर कम्पीट करने के लिए रेडी है, जो कहकर एक बहुत ही बड़ा चैलेंज यहाँ पर डस्टिन रोड्स ने थ्रो कर दिया। तो देखने के लिए मजा आएगा कि आगे क्या होता है। लेकिन इसके बाद में शो पर मर्सिडीज मोने की एनफोर्सर यानी कि the brick house camel एक वन ऑन वन मैच के अंदर लोकल स्टार यानी कि रॉबर्ट रेनेगेड को फेस करती हुई दिखाई दी। और अगर यहाँ पर हम बात करें इस मैच की तो गाइस फिर एक बार इस मैच के अंदर कमेल ने अपनी काफी शानदार परफॉर्मेंस दी, जहां पर लग रहा था कि प्रॉबेबली उनके लिए ये मैच फिर एक बार एक स्क्वैश मैच साबित हो सकता है। पर इस मैच के अंदर हमें कमल की तरफ से अच्छे खासे मूव्स देखने को मिले, जहां पर पहली बार दिखाई दिया कि वो एक अच्छी खासी रेसलर भी है। और फाइनली इस मैच के आखिर में रॉबर्ट रेनेगेड पर अपना फिनिश लगाकर उन्हें पिन कर कर कमल ने ये मैच जीत लिया है। तो देखने के लिए मजा आएगा कि उनका फ्यूचर क्या होता है। पर इसके बाद हमें क्रिस्टोफर डेनियल्स का एक बैकस्टेज सेगमेंट देखने को मिला, जहां पर बात करते हुए क्रिस्टोफर डेनियल्स ने कहा कि जंगल बॉय जैक पेरी अपनी T N T championship open challenge के अंदर डिफेंड कर रहे हैं और कोई भी superstar Jungle Boy Jack Perry का चैलेंज एक्सेप्ट नहीं कर रहा। यह देखकर क्रिस्टोफर डेनियल्स थोड़े डिसअपॉइंटेड है, क्योंकि क्रिस्टोफर डेनियल्स अपने किसी भी एम्प्लॉय को वो चीज करने के लिए नहीं कहेंगे जो कि वो खुद नहीं कर सकते। इसीलिए क्रिस्टोफर डेनियल्स सबको एक एग्जाम्पल देने के लिए खुद जंगल बॉय जैक पेरी का चैलेंज एक्सेप्ट करने वाले हैं। जो बात यहाँ पर क्रिस्टोफर डेनियल्स ने कही तो देखने के लिए मजा आएगा कि जब Christopher Daniels Jungle Boy Jack Perry के टी एन टी चैंपियनशिप के लिए जाते हैं तो ये मैच कितना शानदार होता है। लेकिन इसके बाद हमें शो पर रॉड्रिक स्ट्रॉन्ग एक वन ऑन वन मैच के अंदर A E W के नए रेसलर यानी कि बीफ को फेस करते हुए दिखाई दिए, जो कि अब तक A E W के साथ नहीं है, लेकिन वो रिंग ऑफ ऑनर कंपनी के अंदर नाम कमा रहे हैं। और मानो कि उनका A E W television पर एक ट्राईआउट मैच था, जहां पर इस मैच के अंदर सरप्राइजिंगली बीफ ने अपनी काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है और उनका नाम भी काफी वियर्ड है जो कि है बीफ, जो मुझे तो काफी अजीब चीज लगी। लेकिन उन्होंने इस मैच के अंदर रॉड्रिक स्ट्रॉन्ग पर काफी तगड़ा अटैक कर दिया और इस मैच के अंदर काफी देर तक डोमिनेट करते हुए अपनी काफी शानदार परफॉर्मेंस दी, जो देखकर लग रहा है कि वो A E W के नहीं पर रिंग ऑफ ऑनर टीवी के लिए तो रेडी है ही और वो वहां पर एक काफी बड़े स्टार बन सकते हैं। पर रॉड्रिक स्ट्रॉन्ग ने भी इस मैच के अंदर अपना अच्छा खासा कमबैक कर कर आउट ऑफ नोवेयर उन पर अपना फिनिशर लगा दिया और उन्हें पिन कर कर ये मैच काफी आसानी से जीत लिया है, जो तो होना ही था। लेकिन देखना पड़ेगा कि अब आगे बीफ के साथ क्या होता है, क्योंकि उन्होंने मुझे तो इंप्रेस किया है। लेकिन इसके बाद हमें रैचेस का एक बैकस्टेज सेगमेंट देखने को मिला, जहां पर उन्होंने काफी क्रिप्टिक वेज के अंदर बातें कही, पर हमें फाइनली पता चला कि ये क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर राइचस ने हाउस ऑफ ब्लैक को कॉल आउट किया है। तो देखने के लिए मजा आएगा कि जब राइचस और हाउस ऑफ ब्लैक एक दूसरे के आमने सामने आते हैं तो ये मैच इतना शानदार होता है। लेकिन इसके बाद में शो पर सरया और हार्ली कैमरन एक टैग टीम मैच के अंदर कुछ लोकल स्टार्स को फेस करते हुए दिखाई दी, जहां पर फिर एक बार सरया और हार्ली कैमरन की इस मैच के अंदर परफॉर्मेंस काफी शानदार रही है। और मुझे इस मैच के अंदर हार्ली कैमरन ने काफी सरप्राइज किया, क्योंकि आज तक हमने उन्हें कभी रेसल करते हुए नहीं देखा, पर उन्होंने भी इस मैच के अंदर दिखा दिया कि वो काफी अच्छी रेसलर है। लेकिन इस मैच के आखिरी पॉइंट्स पर जब हार्ली कैमरन ने अपने अपोनेंट पर अपना फिनिशर लगा दिया था, तब सराया ने यहाँ पर ब्लाइंड टैग लेकर अपना फिनिशर लगाकर खुद से अपनी टीम के लिए ये मैच जीता, जो देखकर हार्ली कैमरन थोड़ी फार फ्रस्ट्रेट तो थी, लेकिन आखिरकार उन्होंने यहाँ पर अपने अमेंड्स कर लिए। लेकिन तभी यहाँ पर जेमी हेटर आ गए और हार्ली कैमरन जेमी हेटर को फाइट करने के लिए रेडी थी, लेकिन जब उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तब यहाँ पर सराया तो यहाँ से भाग चुकी थी और एज ए रिजल्ट यहाँ पर हार्ली कैमरन को थप्पड़ पड़ा। तो अब देखने के लिए मजा आएगा कि आगे क्या होता है, क्योंकि हार्ली कैमरन तो आजकल फाइट करना चाहती है, लेकिन सराया इससे भाग रही है। पर इस सब के बाद में फाइनली शो का मेन इवेंट देखने को मिला, जहां पर मैं एक्शन आंद्रेटी एक वन ऑन वन मैच के अंदर कनुस्के तकेत्सा को फेस करते हुए दिखाई दिए। और गाइस फिर एक बार देखने में लगता है कि ये मैच तकेत्सा को दिखाने के लिए है कि वो कितने जबरदस्त रेसलर है, क्योंकि पूरे के पूरे मैच के अंदर तकेत्सा ने एक्शन आंद्रेटी पर काफी तगड़ा अटैक कर दिया और एक्शन आंद्रेटी के पास यहाँ पर कोई चांस ही नहीं था। लेकिन फिर भी वो कई बार अपने हाई फ्लैग मूव्स के साथ अपना कमबैक करना चाहते थे, लेकिन इन्हीं मूव्स के बीच में एक टाइम के लिए कोनोस्के तकेत्सा ने काफी शानदार स्ट्राइकिंग कर दी और आउट ऑफ नोवेयर उन पर अपना फिनिशर लगाकर उन्हें पिन कर कर तकेत्सा ने काफी आसानी से मैच जीत लिया है। और ऐसी रैम्पेज शो ऑफ एयर गया, जिस शो के आखिर में तकेत्सा ने स्टैंड टॉल किया है। तो देखने के लिए मजा आएगा कि आगे उनके साथ क्या होता है और क्या तकेत्सा कोई चैंपियनशिप जीत पाते हैं या नहीं। पर यह तो है रैम्पेज शो की बात, लेकिन फिलहाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और जरा बात करते हैं A E W के अपडेट्स की, क्योंकि गाइस हाल फिलहाल में A E W को लेकर काफी इंटरेस्टिंग अपडेट सामने आ रहे हैं, जहां पर देखने में लग रहा है कि एक बार के लिए A E W यहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू ई के साथ बिडिंग वॉर हार चुकी है, क्योंकि आपको तो पता ही होगा कि हाल फिलहाल में टी एन ए कंपनी की टैग टीम यानी कि मोटर सिटी मशीन गन्स एक फ्री एजेंट्स चल रहे थे और यहाँ पर काफी ज्यादा चांसेस थे कि हमें शायद motor city machine guns A E W के अंदर आते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि इससे पहले उन्होंने A E W television पर एक दो मैचेस भी दिए थे। लेकिन गाइस सरप्राइजिंगली यहाँ पर मोटर सिटी मशीन गन्स ने A E W company को रिफ्यूज कर दिया है और motor city machine guns W W E के साथ जा रहे हैं, जहां पर उन्होंने W W E N X T के लिए साइन भी कर लिया है। जो अपडेट हाल फिलहाल में मोटर सिटी मशीन गन्स को लेकर सामने आ रही है कि उन्होंने A E W के ऊपर W W E company को चूज किया है और वो आगे चलते हुए डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर जाने वाले हैं। तो अब देखने के लिए मजा आएगा कि जब Motor City Machine Guns A E W को साइड में लगाकर डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर जाते हैं तो वहां पर उनका करियर कैसा होता है और क्या उस लेवल तक पहुंच पाते हैं या नहीं जिस लेवल पर हमने उन्हें टी एन ए कंपनी के अंदर देखा है। पर गाइज इसके साथ ही देखने में लग रहा है कि A E W का एक और टैग टीम के साथ लक काफी नहीं चल रहा और गाइज ये कोई और नहीं बल्कि A E W की ओरिजिनल यानी कि लूचा ब्रोज है, जिनको लेकर भी हाल फिलहाल में ऐसे अपडेट सामने आ रहे हैं कि गाइज यहाँ पर लूचा ब्रोज का A E W के साथ कॉन्ट्रैक्ट ऑफिशियली खत्म होने वाला है और यहाँ पर इसके बाद लूचा ब्रोज A E W company छोड़कर जाने के बारे में सोच रहे हैं। और गाइज यहाँ पर बताया जा रहा है कि लूचा ब्रोज भी A E W company छोड़कर डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी के अंदर जाने के बारे में सोच रहे हैं, जो फिर एक बार A E W company के लिए काफी बुरी अपडेट है क्योंकि यहाँ पर A E W stars भी अब डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी के अंदर जाने के बारे में सोच रहे हैं। और गाइज यहाँ पर बताया जा रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई लूचा ब्रोज को डायरेक्टली मेन रोस्टर पर लाने के बारे में सोच रही है और यहाँ पर देखने के लिए मजा आएगा कि अगर लूचा ब्रोज एन एक्स टी स्किप कर सीधा मेन रोस्टर के अंदर आते हैं तो यहाँ पर हमें लूचा ब्रोज डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर क्या कमाल करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन गाइज सच में अगर लूचा ब्रोज A E W company छोड़कर डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर जाते हैं तो मैं तो उन्हें मिस करूंगा। पर फिलहाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और जरा बात करते हैं मैट रिडल की, क्योंकि गाइस आपको तो पता ही होगा कि मैट रिडल डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर काफी शानदार सुपरस्टार थे जब तक कि उनका बिहेवियर डब्ल्यू डब्ल्यू ई को काफी अनटॉलरेबल हो गया और डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने उन्हें रिलीज कर दिया। और इसके बाद हाल फिलहाल में मैट रिडल अपने डब्ल्यू डब्ल्यू ई रिटर्न को लेकर काफी पॉजिटिव बातें कह रहे हैं कि उन्हें लगता है कि पॉसिबली मैट रिडल डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर वापस भी आ सकते हैं। लेकिन गाइस ऐसे में ही मैट रिडल ने यहाँ पर अपने A E W company के साथ रिलेशनशिप के ऊपर भी बात की और यहाँ पर मैट रिडल ने कहा कि मैट रिडल और टोनी खान इन दोनों के बीच में मीटिंग हुई थी और ये कोई ऑफिशियल मीटिंग नहीं थी जहां पर Matt Riddle A E W company join करने के बारे में बात कर रहे हो। ये दोनों एक इंडी शो पर मिले थे जहां पर इनके बीच में थोड़ा ही कॉन्वर्सेशन हुआ और मैट रिडल ने एक जोक क्रैक किया जो भी शायद टोनी खान को समझ नहीं आया, लेकिन टोनी खान को देखकर कभी मैट रिडल को ऐसी फीलिंग नहीं आई कि टोनी खान मैट रिडल को देखकर खुश है और उन्हें अपनी कंपनी के अंदर लेना चाहते हैं। और अगर देखा जाए तो मैट रिडल A E W company के अंदर आते हैं तो उनका शेड्यूल भी काफी लाइट होगा और उन्हें काफी कम मैचेस भी रेसल करने पड़ेंगे और उन्हें काफी अच्छा पे मिलेगा, जो सिनेरियो मैट रिडल पसंद करते हैं। लेकिन उन्हें खुद को गारंटी नहीं है कि वो A E W के अंदर आ पाएंगे या नहीं, जो बात यहाँ पर मैट रिडल ने अपने हाल ही में लेटेस्ट इंटरव्यू के अंदर कही है, जो देखकर मुझे लगता है कि गाइज यहाँ पर ये बात सही है कि मैट रिडल A E W company के अंदर ना आए, क्योंकि मैं भी उन्हें A E W company के अंदर नहीं देखना चाहता। पर रेसलर वो काफी अच्छे हैं, लेकिन उनके बिहेवियर की वजह से मैं तो उन्हें A E W के अंदर नहीं देखना चाहता। जिस पर आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। पर अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के अंदर, पर तब तक stay healthy, stay happy and keep watching Elite Wrestling.
Hey, did you like that video? Click the screen for more.
And where do you think you're going? Check out our official merchandise page and to support the entire cast. And thanks so much for being the elite. The elite, the, the elite. What, Nick, you're not gonna sing it all with me this time?